नमस्कार। कैलेंडर का विकास और भारतीय पंचांग की इस प्रस्तुति में आपका स्वागत है। इस प्रस्तुति में हम भारतीय Saptarishi संवत कैलेंडर से Gregorian Calendar तक के सफर के बारे में जानेंगे। साथ ही जानेंगे विश्व में इस सफर में और कौन-कौन से कैलेंडर बनाए गए थे। इस प्रस्तुति में बताई जानकारी और चित्र विभिन्न किताबों व वेबसाइट से एकत्रित करी गई हैं। इन सभी का सत्यापन हर प्रश्न के नीचे दिए गए विवरण से किया जा सकता है। इसको बनाने में जो जानकारी और चित्र दिखाए गए हैं, हम उन सभी पुस्तक व वेबसाइट के लेखक और प्रकाशकों को इसके लिए पूरा श्रेय देते हैं व उनका आभार और हार्दिक धन्यवाद करते हैं। पंचांग या कैलेंडर के प्रकार। पंचांग या कैलेंडर तीन तरह के होते हैं, सौर, चंद्र कैलेंडर और चंद्र सौर कैलेंडर। सौर कैलेंडर सौर कैलेंडर में तिथियां मौसम या लगभग समकक्ष रूप से तारों के सापेक्ष सूर्य की स्पष्ट स्थिति का संकेत देती हैं। यह वह समय है जिसमें पृथ्वी सूर्य के चारों ओर एक चक्कर पूरा करती है। इसमें हर चार साल में तीन सौ पैंसठ दिन, बारह महीने और फरवरी में एक अतिरिक्त दिन होता है। उदाहरण Gregorian Calendar, जिसे दुनिया में एक मानक के रूप में व्यापक रूप से स्वीकार किया जाता है। चंद्र कैलेंडर। चंद्र कैलेंडर चंद्रमा के चरणों के मासिक चक्रों पर आधारित होता है। यह वह समय है जब चंद्रमा अपने सभी चरणों यानी अमावस्या, अर्धचंद्र और पूर्णिमा को पूरा करता है। इसमें तीन सौ चौवन दिन, बारह महीने और हर तीन साल में एक अतिरिक्त महीना होता है। उदाहरण अत तुकवी हिजरी या Hijri calendar. चंद्र सौर कैलेंडर। चंद्र सौर कैलेंडर चंद्र कैलेंडर और सौर कैलेंडर का संयोजन है। चंद्र सौर कैलेंडर की तारीख चंद्रमा के चरण और पृथ्वी के आकाश में सूर्य की स्थिति दोनों को इंगित करती है। इस मामले में सामान्य वर्ष में बारह महीने होते हैं, लेकिन हर दूसरे या तीसरे वर्ष में एक तेरहवां या एक लीप महीना जोड़ा जाता है। उदाहरण के लिए भारतीय या हिंदू कैलेंडर, जैन कैलेंडर, चीनी कैलेंडर, बौद्ध कैलेंडर, बर्मी calendar, Assyrian calendar, Hebrew calendar, Kurd calendar, Nepali calendar, जापानी कैलेंडर, कोरियाई कैलेंडर, मंगोलियाई कैलेंडर, तिब्बती और वियतनामी कैलेंडर, साथ ही प्राचीन हेलेनिक और Babylonian calendar. कैलेंडर का इतिहास और विश्व में उनकी उत्पत्ति इस मानचित्र में दिखाई गई है। Saptarishi Samvat.
प्राचीन भारत का Saptarishi Calendar विषुव की पूर्वता पर आधारित है, अर्थात वह समय या तारीख है जिस पर सूर्य आकाशीय भूमध्य रेखा को पार करता है, जब दिन और रात लगभग बराबर लंबाई के होते हैं। यह साल में दो बार आता है, लगभग 22 सितंबर और 20 मार्च को। Saptarishi तारामंडल में सबसे चमकीले सात सितारों के रूप में सप्तऋषियों की पहचान की गई है। वे आकाश में नग्न आँखों से देखने पर दिखाई देते हैं। ये सात तारे एक गाड़ी या एक हैंडल वाले कटोरे के आकार लेते हैं। वराह मिहिर की बृहत संहिता में इन सितारों के संस्कृत नामों का वर्णन किया गया है। ये हैं मरीचि, वशिष्ठ, उनकी पत्नी अरुंधति, अंगिरस, अत्रि, पुलत्स्य, पुलह और क्रतु। ये सप्तऋषि ब्रह्मांड के निर्माता भगवान ब्रह्मा के मानस पुत्र हैं। Saptarishi Calendar में सात तारों की स्थिति की पहचान 28 नक्षत्रों या क्रांतिव्रत के खंड के संबंध में की जाती है, जिसके माध्यम से चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर अपनी कक्षा में गुजरता है। अर्थवेद के अनुसार ये नक्षत्र हैं अश्विनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी, मृगशीर्ष, आद्रा, पुनर्वसु, पुष्य, आश्लेषा, मघा, पूर्व फागुनी, उत्तर फागुनी, हस्त, चित्रा, स्वाति, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा, मूल, पूर्व आषाढ़, उत्तर आषाढ़, श्रावण, धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्व भाद्रपद, उत्तर भाद्रपद, रेवती और अभिजीत। Saptarishi चक्र 3600 वर्ष का है। मध्यकालीन कश्मीरी इतिहासकार कल्हण ने दावा किया कि पिछला चक्र 3076 बीसी में शुरू हुआ था और वर्तमान चक्र 525 CE में शुरू हुआ था। कश्मीर में Saptarishi Calendar को लौकिक संवत कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि Saptarishi चक्र की शुरुआत 6676 BCE में कृतिका में सात ऋषियों के साथ हुई थी। पौराणिक कालक्रम के अनुसार यह वह समय था जब मनु ने महाप्रलय से बचने के बाद भारत में अपना राज्य स्थापित किया था। Saptarishi Calendar के अनुसार कलयुग की शुरुआत 3102 बीसी में हुई थी। Saptarishi Calendar महाभारत युद्ध तक प्रचलित था। Saptarishi चक्र का यह संस्करण उत्तरी भारत में कम से कम चौथी शताब्दी बीसी से उपयोग में था। मौर्य साम्राज्य के सम्राट चंद्रगुप्त के दरबार में यूनानी आगंतुकों की पुष्टि के अनुसार चंद्रगुप्त के दरबार में 6776 बीसी से शुरू हुई पौराणिक राजाओं की सूची होती थी।
Sumerian calendar. Sumerian calendar चंद्र सौर कैलेंडर था। Sumerian कैलेंडर में एक वर्ष को 12 महीने में विभाजित किया गया था। चंद्र वर्ष को सौर वर्ष के साथ तीन सौ चौवन दिनों का रखने के लिए हर तीन साल में एक अतिरिक्त महीना जोड़ा जाता था। Sumerian कैलेंडर का आविष्कार संभवतः 3100 बीसी के आसपास हुआ था। Sumerian कैलेंडर बाद में Babylonian कैलेंडर, यहूदी हिब्रू कैलेंडर और मुस्लिम Hijri Calendar के लिए मॉडल बन गया था। मिस्र का कैलेंडर। मिस्र का कैलेंडर चंद्र कैलेंडर था। मिस्रवासी समय बीतने का पता लगाने के लिए रात के आकाश का उपयोग करते थे। सितारा सीरियस विशेष रूप से महत्वपूर्ण था क्योंकि यह हर मौसम में एक ही समय पर घड़ी की सुई की तरह उगता था। यह हर तीन सौ पैंसठ दिनों में सूर्य के बगल में होता था, जिससे मिस्रवासियों को यह जानने में मदद मिलती थी कि एक वर्ष कब बीत चुका है। मिस्र के कैलेंडर की स्थापना 2510 बीसी में ओल्ड किंगडम के राजा शेप्सकफ के शासन के दौरान की गई थी। चीनी कैलेंडर। पारंपरिक चीनी कैलेंडर एक चंद्र सौर कैलेंडर है। यह सूर्य के देशांतर और चंद्रमा के चरणों के खगोलीय अवलोकन पर आधारित है। इसमें दिनों के बजाय लीप महीना होता है। चीनी कैलेंडर में प्रत्येक महीना एक जानवर से जुड़ा है, यानी चूहा, बैल, बाघ, खरगोश, ड्रैगन, सांप, घोड़ा, भेड़, बंदर, मुर्गी, कुत्ता और सुअर। इसका विकास है लगभग चौदहवीं शताब्दी बीसी में हुआ था। चीनी कैलेंडर का उपयोग चीन के साथ साथ कोरिया, वियतनाम, रियुकु द्वीप समूह में भी किया जाता है। Roman calendar. Roman calendar चंद्र कैलेंडर था जो चंद्रमा की कलाओं के अनुसार बना था। इसमें 10 महीने शामिल थे। मार्च के साथ वसंत ऋतु की शुरुआत होती थी और अगले साल से पहले सर्दियों को बिना निर्दिष्ट दिनों के छोड़ दिया जाता था। सर्दी के दो महीने जब खेतों में कोई काम नहीं होता था तो गिनती में नहीं आते थे। कैलेंडर की शुरुआत सबसे पहले 738 बीसी में रोमन साम्राज्य के राजा रोमुलस ने की थी। Roman कैलेंडर को अंततः 46 बीसी में रोमन गणराज्य के रोमन वाणिज्य दूत जूलियस सीजर द्वारा Julian Calendar से बदल दिया गया था। अंततः पंद्रह सी में इसे Gregorian कैलेंडर द्वारा प्रतिस्थापित किया गया, जो अब दुनिया में सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला कैलेंडर है।
बेबीलोनियाई कैलेंडर। बेबीलोनियाई कैलेंडर चंद्र कैलेंडर था। इसे चार सौ निन्यानवे बीसी के दौरान Sumerian Calendar के आधार पर बनाया गया था। Babylonian Calendar में सात दिन का सप्ताह शुरू हुआ था। सप्ताह की शुरुआत और समापन अर्ध चंद्र पर होती थी। माया कैलेंडर। माया कैलेंडर एक सौर कैलेंडर है। माया कैलेंडर समानांतर में तीन अलग अलग तिथि प्रणाली का उपयोग करता है। लॉन्ग काउंट, तोजिलकन या दिव्य कैलेंडर और हाब सिविल कैलेंडर। 260 दिन के चक्र को तोजिलकन के नाम से जाना जाता है। हाब एक तीन सौ पैंसठ दिवसीय सौर कैलेंडर है जो 20 दिनों के 18 महीनों में विभाजित है और एक महीना जो केवल पाँच दिनों का होता है उसे ओएब कहा जाता है। लॉन्ग काउंट एक खगोलीय कैलेंडर है जिसका उपयोग लंबी अवधियों को चिन्हित करने के लिए किया जाता है। माया कैलेंडर लगभग 500 बीसी में विकसित किया गया था। माया कैलेंडर का उपयोग पूर्व कोलंबियाई मेसो अमेरिका और अब ग्वाटेमाला, हाईलैंड्स, वेराक्रूज, ओक्साका और चियापास मेक्सिको में किया जाता है। Greek calendar. Greek calendar एक चंद्र सौर कैलेंडर है। इसका निर्माण लगभग 400 बीसी में हुआ था। उन्होंने सौर विषुव के चक्र और चंद्रमा और सितारों के चक्र पर नजर रखने के लिए पाँच अलग अलग कैलेंडर का उपयोग किया। सबसे आम एथेनियन कैलेंडर था, जिसे अटारी या सिविल कैलेंडर भी कहा जाता था। यहूदी कैलेंडर। यहूदी कैलेंडर, जिसे हिब्रू कैलेंडर भी कहा जाता है, एक चंद्र कैलेंडर है। इसका निर्माण 70 बीसी में हुआ था। इजराइल में पवित्र छुट्टियों और अन्य महत्वपूर्ण तिथियों को दर्शाने के लिए अभी भी यहूदी कैलेंडर का उपयोग किया जाता है। Vikram Samvat. Vikram Samvat calendar एक चंद्र सौर कैलेंडर है जो चंद्र महीनों और सौर नक्षत्र वर्षों का उपयोग करता है। यह 60 वर्ष के चक्र पर आधारित है। Vikram Samvat में चंद्र वर्ष की शुरुआत चैत्र माह की अमावस्या या शुक्ल पक्ष से होती है। इस दिन को चैत्र नवरात्रि, चैत्र शुक्लादि, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में उगादी, महाराष्ट्र में गुड़ी पड़वा, पंजाब में बैसाखी, कर्नाटक में चैत्र विषु, तमिलनाडु में पुत्तांडु, पश्चिम बंगाल में पोहेला बोईशाख के नाम से जाना जाता है। चंद्र दिवस को तिथि कहा जाता है। प्रत्येक चंद्रमास में तीस तिथियाँ होती हैं। तिथि वह समय है जो चंद्रमा और सूर्य के बीच अनुदैर्ध्य कोण को 12 डिग्री तक बढ़ने में लगता है। तिथियाँ दिन के अलग अलग समय पर शुरू होती हैं और उनकी अवधि 20 से 27 घंटे तक होती है। चंद्रमास की पहली तिथि को प्रतिपदा कहा जाता है।
एक पक्ष एक चंद्र पखवाड़ा है और इसमें पंद्रह तिथियाँ होती हैं। दो पक्ष से एक मास बनता है जो लगभग उनतीस दशमलव पाँच दिन होता है। दो मास से एक ऋतु बनती है और तीन ऋतु से एक अयन बनता है। हिंदू वर्ष को दो समान भागों में विभाजित किया गया है, जिनमें से प्रत्येक को अयन कहा जाता है। वे हैं उत्तरायण या शीतकालीन संक्रांति, जब सूर्य उत्तर दिशा में चलता है। उत्तरायण के छह सौर मास होते हैं। ये हैं मकर, अंग्रेज़ी में कैप्रिकॉन, कुंभ, अंग्रेज़ी में एक्वेरियस, मीन, अंग्रेज़ी में पाइसेस, मेष, अंग्रेज़ी में एरीज, वृषभ, अंग्रेज़ी में टॉरस, मिथुन, अंग्रेज़ी में जैमिनी, दक्षिणायन या ग्रीष्म संक्रांति, जब सूर्य दक्षिण दिशा में चलता है। सौर महीनों का नाम उन राशियों के आधार पर रखा गया है जिनमें सूर्य प्रवेश करता है और भ्रमण करता है। दक्षिणायन के छह सौर मास ये हैं। कर्क अंग्रेज़ी में कैंसर, सिंह अंग्रेज़ी में लियो, कन्या अंग्रेज़ी में वर्गो, तुला अंग्रेज़ी में लिब्रा, वृश्चिक अंग्रेज़ी में स्कॉर्पियो, धनु अंग्रेज़ी में सेगिटेरियस। दो अयान से एक वर्ष बनता है। बढ़ते चरण की शुरुआत अमावस्या के अगले दिन से होती है। इसे गौरा या शुक्ल पक्ष कहा जाता है। घटते चरण को कृष्ण या वध्य पक्ष कहा जाता है। सामान्य वर्षों में वर्ष तीन सौ चौवन दिन लंबा होता है, जबकि त्योहारों और फ़सल संबंधी अनुष्ठानों को उचित मौसम में सुनिश्चित करने के लिए हर तीन साल में लगभग एक बार मेटोनिक चक्र के अनुसार एक लीप चंद्र माह या अधिक मास जोड़ा जाता है। Vikram Samvat का विकास मालवा साम्राज्य के राजा विक्रमादित्य ने सत्तावन BCE में किया था। चंद्रमास के संबंध में भारतीय उपमहाद्वीप में दो परंपराओं का पालन किया जाता है। अमांत में चंद्रमास अमावस्या के दिन समाप्त होता है और चंद्रमास का आरंभ शुक्ल पक्ष की तिथि प्रतिपाद से होता है। नतीजतन हर महीने में शुक्ल पक्ष कृष्ण पक्ष से पहले आता है। इसे अमांत इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसका समापन अमावस्या को होता है। इसका अनुसरण आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और असम में किया जाता है। पूर्णिमांत में चंद्रमास पूर्णिमा के दिन समाप्त होता है। परिणाम स्वरूप प्रत्येक माह में कृष्ण पक्ष शुक्ल पक्ष से पहले आता है। इस कैलेंडर का पालन बिहार, छत्तीसगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश राज्यों में किया जाता है। Vikram Samvat कैलेंडर नेपाल का राष्ट्रीय कैलेंडर है।
विभिन्न भारतीय भाषाओं में Vikram Samvat के अनुसार महीनों के नाम इस प्रकार हैं। वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष या आग्रहायण पौष, माघ, फागुन, चैत्र। Julian calendar. Julian calendar एक सौर कैलेंडर है जिसमें हर साल तीन सौ पैंसठ दिनों का होता है और जिसमें हर चौथे साल बिना किसी अपवाद के एक अतिरिक्त लीप दिन होता है। Julian calendar अभी भी पूर्वी रूढ़िवादी चर्च के कुछ हिस्सों और ओरिएंटल रूढ़िवादी के कुछ हिस्सों के साथ साथ बेरबर्स द्वारा उपयोग किया जाता है। यह कैलेंडर रोमन गणराज्य के रोमन कौंसिल जूलियस सीजर द्वारा 46 बीसी में पहले के Roman calendar के सुधार के रूप में प्रस्तावित किया गया था। इथोपियाई कैलेंडर। इथियोपियाई कैलेंडर एक सौर कैलेंडर है। इसे 400 सी में विकसित किया गया था। अत-तकवीम हिजरी या Hijri calendar. Hijri calendar, जिसे इस्लामिक कैलेंडर भी कहा जाता है, एक चंद्र कैलेंडर है। इसमें एक वर्ष में तीन सौ चौवन या 355 दिनों के 12 चंद्र महीने होते हैं। इसे छह सौ उनतालीस सीई में राशिदुन खिलाफत के दूसरे खलीफ उमर प्रथम द्वारा पेश किया गया था। उन्होंने हिजरा युग, जो अब शुरुआती अक्षर ए एच द्वारा पहचाना जाता है, की शुरुआत की। उमर ने पहले वर्ष ए एच की शुरुआत मुहर्रम के चंद्र महीने के पहले दिन से की, जो Julian calendar में 16 जुलाई 622 सी से मेल खाती है। फारसी कैलेंडर। फारसी कैलेंडर एक सौर कैलेंडर है। इसका विकास 11वीं शताब्दी सी के दौरान हुआ था। इसका उपयोग ईरान और अफगानिस्तान में किया जाता है। Aztec calendar. एज़टेक एक सौर कैलेंडर है। इसका विकास 1500 सीई से 1521 सीई के दौरान हुआ था। Aztec calendar एक पत्थर है जिसे मध्य मैक्सिको में लोगों के लिए पवित्र माना जाता था। पत्थर पर सूर्यदेव, टोन त्योह सहित विभिन्न पौराणिक और ज्योतिषीय आकृतियों की नक्काशी की गई थी। Gregorian calendar. Gregorian calendar एक सौर कैलेंडर है। इसका प्रयोग विश्व के अधिकांश भागों में किया जाता है। यह अक्टूबर पंद्रह सी में पोप ग्रेगरी तेरह द्वारा जारी किए गए इंटर ग्रेविसिमस नामक सार्वजनिक डिक्री या पोप बुल के बाद प्रभावी हुआ, जिसने इसे Julian calendar के संशोधन और प्रतिस्थापन के रूप में पेश किया। मुख्य परिवर्तन यह था कि औसत कैलेंडर वर्ष को तीन दशमलव दो चार दो पाँच दिन लंबा करने के लिए अंतरिक्ष लीप वर्ष को अलग किया गया, जो कि तीन सौ पैंसठ दशमलव दो चार दो दो दिन के उष्ण कटिबंधीय या सौर वर्ष के अधिक करीब था, जो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की क्रांति से निर्धारित होता है। Gregorian Calendar की स्थापना के दो कारण थे। सबसे पहले Julian Calendar ने गलत तरीके से मान लिया कि औसत सौर वर्ष बिल्कुल तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन लंबा होता है, जो प्रति शताब्दी एक दिन से थोड़ा कम है, और इस प्रकार बिना किसी अपवाद के हर चार साल में एक लीप वर्ष होता है। इसके साथ ही यह प्रस्तुति समाप्त होती है। मिलते हैं एक नई प्रस्तुति में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।